हाय, कैसा आप लोग? आज ना आप सोचो मैं क्या बना रही हूँ, क्योंकि मानसून स्पेशली कुछ शेयर कर रही हूँ जो ना एकदम इंस्टेंट है, तुरंत बन जाएगा और बहुत टेस्टी भी होगा। और ना ऐसे इंग्रेडिएंट से बनेगा जो आपकी किचन में ना आपके घर पे आपके आसानी से अवेलेबल होगा। मतलब आपको ना कुछ बाहर से नहीं लेके आना। तो ना आपके घर पे ये लाई जो कि आप मुरमुरा बोलते होगे ना कुछ लोग, वो तो होगा ही, है ना। तो फिर उसको ले लिया और उसमें थोड़े से प्याज, हरी मिर्च, टमाटर और सॉस। सॉस ना उसमें मेन इंग्रेडिएंट है, सबके घर पे ही होगा ना। तो आप ना कोई भी सॉस ले सकते हो, टोमेटो सॉस, चिली सॉस। और अगर आपके पास दोनों है ना तो दोनों का मिक्स करके एकदम मतलब उनकी क्वांटिटी सेम रख के डालना, तो फिर वाओ बात ही बन जाएगी, ठीक है। और फिर क्या करेंगे, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ी सी ये भुजिया की नमकीन। आपके पास कोई और नमकीन हो तो आप वो भी डाल सकते हो। और ना आप इसमें ना थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए ना क्या करना कि मूंगफली होती है ना, उसको थोड़ा रोस्ट कर लेना, तो उससे थोड़ा क्रिस्पी सा टेस्ट और फ्लेवर आ जाएगा। और थोड़ा काला नमक, थोड़ी सी काली मिर्च और बस। और फिर थोड़ा हरा धनिया भी डाल देंगे हम इसमें। आपके पास हो धनिया अवेलेबल, अगर ताज़ा ताज़ा एकदम तो ठीक है, नहीं हो तो कोई बात नहीं। और बस मिक्स कर लेंगे। और ना यहाँ पे एक प्रिकॉशन है, मिक्स करते समय ना आप क्या करना, यहाँ पे मैंने कुछ ज़्यादा ही मुरमुरे या लाई ले ली थी तो वो फैल रहे थे बहुत ज़्यादा। तो आप क्या करना, अगर आप ज़्यादा लेना तो आप बड़े बर्तन में करना। मैंने पता नहीं कि छोटे से मैं कर लिया और वो सब फैल गया, फिर मुझे बहुत डांट पड़ी। तो आप फैलाना नहीं ऐसे, ठीक है। और अगर फैल जाए तो ना उसको उठा के डालना नहीं उस पर वापस। हम्म, तो बस इसको ऐसे ऐसे मिक्स कर लेना। और इस पर आपको कुछ और डालना है, कोई चटनी वगैरह या आपके पास कुछ और हो तो वो भी डाल सकते हो। और बस लास्ट में क्या करेंगे, थोड़ा सा नींबू निचोड़ देंगे। और अगर नींबू नहीं डालना तो आप पता है क्या डाल सकते हो, थोड़ा सा दही भी डाल सकते हो, थोड़ा सा एकदम, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा, ताकि बस टेस्ट आ जाए। और बस हो गया। और ना मानसून चल रहा है, बारिश का मौसम है, तो ना ऐसी चीज़ें खाने का मन करता है, तो आप बनाओ झटपट से। और अगर आपको कोई और तरीका आता है ना इसका बनाने का तो मुझे बताओ, मैं भी ट्राई करूँगी। मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ और आप भी ऐसे एक बार ट्राई करो ना, बहुत सिंपल है और बहुत टेस्टी है और बहुत इजी सा भी है। इसमें ना कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट डाले हमने जो घर पे आसानी से मिल जाते हैं। तो बनाओ और बस सर्व कर लो। तो आप शाम को चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ कैसे भी खा सकते हो, कभी भी। और वो जो छोटी-छोटी भूख लगती है ना, अचानक से कभी लग जाती है, फिर कुछ बनाने का मन नहीं होता, तब आप बना के खा सकते हो ये। तो बस बनाओ और मुझे बताओ कैसा लगा। और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर दिया करो यार, मेहनत करती हूँ तो। और नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना और बाय, एंजॉय करना।